Hello everyone, welcome to the channel. और इस वीडियो में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे Meghalaya का पहला और एकमात्र Railway Station के बारे में, जिसका नाम है mendipathar। और इस वीडियो को हम इन डिटेल्स डिस्कस करेंगे कहाँ पे ये Railway Station स्थित है, और हम वाया मैप के ज़रिए भी समझेंगे। और Meghalaya और indianrailways के बारे में बहुत सारे नए फैक्ट्स आपको मैं बताऊंगा जो कि नॉर्थ ईस्ट में अभी फ़िलहाल चल रहे हैं। और इस वीडियो में हम लोग फर्दर प्रोसीड करने से पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि Meghalaya नॉर्थ ईस्ट का एक स्टेट है जिसे हम लोग सेवन सिस्टर्स के नाम से भी जानते हैं, और ये स्टेट टूरिज्म के लिए बहुत ही पॉपुलर है। और इस स्टेट में आपको बहुत सारे टूरिज्म स्पॉट देखने को मिलेंगे, जैसे कि double decker living root bridge, Mawlynnong जो कि है एशिया का क्लीनेस्ट विलेज, खोंगथोंग और इस विलेज को कहा जाता है व्हिसलिंग विलेज ऑफ Meghalaya। फिर आपको देखने को मिलेगा दाउकी रिवर जो one of the cleanest river माना जाता है। फिर आपको मिलेगा चेरापूंजी जिसको कहा जाता है the wettest place on the planet earth. यहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होती है पूरे पृथ्वी में। सो अभी इस मैप को अच्छे से समझिए, ये है नॉर्थ ईस्ट का मैप। यहाँ पे आपको Meghalaya स्टेट दिख रहा होगा। और अगर हम इस मैप को इन डिटेल स्टडी करेंगे तो हमको पता चलेगा कि जो mendipathar Railway Station है वो assam की राजधानी Dispur, जिसको सराउंडेड किया हुआ है guwahati city, वहाँ से कुछ ही दूरी पर स्थित है। इस मैप के जरिए आपको अच्छे से पता चल गया होगा mendipathar कहाँ पे है। mendipathar एक बॉर्डर टाउन है जो assam और Meghalaya के बीच में आता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यह है guwahati city. यहाँ से जो railway connectivity है mendipathar तक, ये एक मेन लाइन से होकर जाता है जो ग्वालपारा तक जाता है। और ग्वालपारा से पहले एक Railway Station है जिसका नाम है दुधनोई, और ये दुधनोई से एक साइड ट्रैक कट करके निकाल दिया जाता है जो कि जाता है mendipathar तक। और mendipathar आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हैं Meghalaya और assam के बॉर्डर पे स्थित है। और अगर हम इस Railway Station को मैप के ज़रिए समझेंगे तो अगर हम मैप में ये टाइप करते हैं mendipathar तो ऐसे निकल के आता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो mendipathar ये Meghalaya का पहला और एकमात्र Railway Station है। इसको इनॉग्रेट किया गया था थर्टी नवंबर को, और कौन इनॉग्रेट किया था? तब के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इसको इनॉग्रेट किया था। और उसके बाद एक पैसेंजर ट्रेन यहाँ पे डेली ट्रेवल करती है जो guwahati से छोड़ती है और mendipathar तक जाती है। और ये एक ही ट्रेन है जो कनेक्ट करती है Meghalaya को assam की राजधानी Dispur के सिटी guwahati तक। और इस ट्रैक के अलावा भी और एक ट्रैक डेवलप किया जा रहा है जिसके बारे में हम पिछले वाले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, जो कि तेतुलिया से बर्नीहाट तक है। और indianrailways एक मिशन पे है जहाँ पे नॉर्थ ईस्ट के सेवन स्टेट्स को कनेक्ट किया जा रहा है। इसका मतलब सिर्फ स्टेट ही नहीं, नॉर्थ ईस्ट के सेवन स्टेट के राजधानियों को कनेक्ट किया जा रहा है। और उस प्रोजेक्ट के अंदर ही आता है तेतुलिया बर्नीहाट लाइन जो assam से Meghalaya को कनेक्ट करेगी। और फर्दर यही ट्रैक बर्नीहाट से Shillong को भी कनेक्ट करेगी जो कि है Meghalaya की राजधानी। तो अचानक से ये mendipathar Railway Station इतना इंपॉर्टेंट क्यों बन गया?
इसके बारे में डिस्कस क्यों किया जा रहा है? क्योंकि रिसेंटली हमारे जो प्रेसिडेंट है श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, इन्होंने इनॉग्रेट किया है एक नया ट्रेन सर्विस जो कनेक्ट करेगा आसाम, Meghalaya और नागालैंड को एक साथ, और इसका इनॉग्रेशन किया गया था अक्टूबर 14 को। और ये जो नया ट्रेन सेवा स्टार्ट किया जा रहा है इसको north east frontier railway start करेगी। और यहाँ पे एक ट्रेन सर्विस जो स्टार्ट किया जा रहा है वो shokhuvi जो नया स्टेशन है नागालैंड में, वो बना है सेकेंड Railway Station of Nagaland को कनेक्ट किया जाएगा mendipathar तक वाया guwahati। तो इसी कारण ये इतना इंपॉर्टेंट है और ये अभी फ़िलहाल न्यूज़ में है। अगर आप लोग Nagaland के सेकेंड Railway Station के बारे में नहीं जानते हो तो मेरा पिछला वाला वीडियो देख सकते हो। Nagaland में अभी सिर्फ एक ही Railway Station है, वो है दीमापुर। जो सेकेंड Railway Station है वो है shokhuvi, और उसको कनेक्ट किया जाएगा guwahati तक, guwahati जो कि assam में आता है, फिर guwahati से mendipathar तक जो Meghalaya में आता है। सो, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और कमेंट सेक्शन में बताइए आपको और कौन-कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए। So thank you for making me a part of your day. Happy learning, God bless you all. Thank you.